अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे, मज़ों में होंगे। दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त मोहम्मद हमाद मलिक वेलकम करता हूँ आज की न्यू इंटरेस्टिंग सी वीडियो के अंदर। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए दोबारा से एजुकेशनल टॉपिक लेकर आया हूँ, बेस्ट कंटेंट लेकर आया हूँ और कोशिश मेरी यही होती है आप लोगों को वो नॉलेज मैं प्रोवाइड करूँ, बताऊँ, सिखाऊँ, समझाने की कोशिश करूँ जो इजी हो, जो काफ़ी मतलब कि इजी तरीके से आप लोगों के जहन में बैठ जाए, ठीक है ना। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को भाई यही बताने जा रहा हूँ, बस आप लोगों ने इन चीज़ों को अपने जहन में बिठा लेना है, कोई मुश्किल नहीं है, मैं बोलता हूँ कुछ भी मुश्किल नहीं है, ठीक है ना। बस आप अपने जहन में इन चीज़ों को बिठा लो और आई थिंक आप लोग सब कुछ मतलब कि ईजीली कर सकते हो। आज की वीडियो का टॉपिक बेसिकली हमारा है काइंड ऑफ sentences, जुमले की इकसाम कितनी होती हैं। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था, इकसाम बताई थी, बट आज मैं आ, मतलब इकसाम्स को ब्रीफली डिफाइन करने की कोशिश करेंगे आज की वीडियो के अंदर, ठीक है। तो अब वीडियो को आप लोगों ने मिस नहीं करना, एंड तक वॉच करना है, ठीक है ना। काफ़ी कुछ इंशाल्लाह वीडियो में पड़ा हुआ है, देखने को मिलेगा आप लोगों को। मैं आप लोगों को कोशिश करता हूँ कि मतलब इजी से इजी तरीके से बता सकूँ, सिखा सकूँ, ठीक है ना। तो अभी हम लोग वीडियो को बेसिकली स्टार्टअप कर लेते हैं, ठीक है ना, क्योंकि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी चीज़ देखने को मिलेगी इंशाल्लाह। ओके, सो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करना और कमेंट में जो है ना आप लोग अपना फीडबैक दे सकते हो, ठीक है। अच्छा, बेसिकली हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल जुमले की इकसाम काइंड ऑफ sentences में अगेन दोहरा दूँ आप लोगों को, पांच किस्म के होते हैं जुमले english ग्रामर के अंदर। Number one assertive sentences, number two interrogative sentences, number three imperative sentences, number four exclamatory sentences and number five optative sentences. अब ये पांच किस्म के sentences होते हैं english ग्रामर के अंदर। अब सबसे पहले हम लोग डिफाइन करेंगे assertive sentences के अंदर। काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा मतलब परेशान होते हैं, उनको समझ नहीं आ रही होती है, लॉन्ग लॉन्ग बुक्स लेकर वो बैठ जाते हैं, ठीक है ना, उनको समझ कुछ नहीं आ रही होती। तो बेसिकली मैं आप लोगों को जो है ना इस बुक के थ्रू, मेरे पास एक बुक है, मैं उसके थ्रू आप लोगों को बताऊंगा, बिल्कुल ही इजी तरीका है, बहुत ज़्यादा इजी है। मैं आपको बताता हूँ बेसिकली assertive sentences होते क्या हैं। बेसिकली ये वो जुमले होते हैं, ये वो sentences होते हैं जिसमें आप किसी बात को सही या गलत के अंदर बता रहे होते हो, ठीक है ना? वो assertive sentences कहलाते हैं। मतलब अगर आपसे कोई बंदा ये पूछ लेता है कि हाँ भाई आप जो है ना मुझे ये बताओ बेटा कि assertive sentences होता क्या है बेसिकली, इसका यूज़ क्या है और ये मतलब होता क्या है, तो आप लोगों ने उसको बताना है भाई अंकल या भाई या बहन या टीचर सर जो भी कि वट एवर, आप लोगों ने बताना है कि भाई assertive sentences वो sentences होते हैं या वो जुमले होते हैं जिनमें आप किसी बात को आ, सही या गलत के अंदर बता रहे होते हो। सिंपल सा काम है, किसी भी बात को सही या गलत के अंदर बताना assertive sentences कहलाता है। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा एक नॉलेजेबल, काफ़ी ज़्यादा एक मतलब हेल्पफुल टॉपिक है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ कुछ एग्जाम्पल्स बताता हूँ आप लोगों को assertive sentences की। इसकी कुछ एग्जाम्पल्स मेरे सामने जो मैं आपको बताता हूँ। अब नंबर वन के ऊपर है Islamabad is the capital of Pakistan. अब ये बात सही है कि गलत, आप लोग मुझे बताओ। Islamabad is the capital of Pakistan, एक बात की जा रही है, एक यहाँ पर बात की जा रही है, Islamabad is the capital of Pakistan, Islamabad Pakistan का दारुल खिलाफा है। ये बात सही है कि नहीं? बिल्कुल ठीक बात है ये, क्योंकि इसके अंदर हमने ये पढ़ा कि वो sentences, assertive sentences वो sentences होते हैं जिसके अंदर आप किसी सही या गलत बात को बताते हो, लेकिन ये बात तो सही है, तो is it assertive sentences, ठीक है ना। जब अगर आपको कोई बंदा assertive sentences की बात करेगा तो वो आपको फिर ऐसे ही सेंटेंस देगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ उसके बारे में ही बात की जा रही होगी। अच्छा, उसके बाद एक और example है, we go to school, हम स्कूल जाते हैं, बिल्कुल is it right, लाजमी बात है हम स्कूल जाते हैं। अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है आप स्कूल में पढ़ते हो तो आप बोलोगे जी भाई हम स्कूल जाते हैं, ठीक है ना। अब इसके अंदर मैं आपको एक बड़ी पॉइंट की बात बताता हूँ जो आपको शायद के पहले ना पता हो, अगर पता भी है तो फिर मैं दोबारा बता देता हूँ। इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट बात है, अगर assertive sentences मुस्बित हो, पॉजिटिव हो, करेक्ट हो, बिल्कुल ठीक हो, ठीक है ना, अगर assertive sentences के अंदर कोई भी जुमला आता है वो मुस्बित आ जाता है, मतलब कि पॉजिटिव आता है, तो उन्हें हम लोग assertive sentences तो कहते ही कहते हैं, लेकिन उन्हें हम लोग अफर्मेटिव sentences भी कहते हैं। आपसे कोई बंदा ऐसा ही पूछ सकता है कि आप अफर्मे अफर्मेटिव sentences क्या होता है आप बताओ। आपने बोलना है assertive sentences वो होता है जिसमें किसी बात को सही तरीके से बयान किया जाना, किसी बात का सही कहलाना, किसी बात को बिल्कुल करेक्ट कहना, गलत कुछ भी नहीं होगा, कोई कुछ भी नहीं होगा, जस्ट उसको सही कहा जाएगा, तो वो assertive sentences कहलाता है। जैसे कि he recites the Holy Quran, हम वो कुरान मजीद की तिलावत करता है, बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा, she gets up early in the morning, वो सुबह सवेरे जल्दी उठती है। सो ये कुछ example थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी assertive. तो assertive sentence I think आपको क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।